दोस्तों, इससे पहले गुल्फ टी ट्वेंटी की सीरीज में सेम यही सारे प्लेयर्स वहां पे खेल रहे थे। वहां पर मैंने आपको नौ मैचेस कवर किए थे, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ एक ही मैच में हमारा लॉस हुआ था, यानी कि गोल्फ टी ट्वेंटी के मैचेस हमारे काफी अच्छे गए थे। आज एक बार फिर से यहाँ से एमिरेट्स वर्सेस दुबई के बीच में होने वाले आज के टी ट्वेंटी मैच के बारे में बात करेंगे। हर एक प्लेयर का सारा इंफॉर्मेशन, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितने और बॉल करके देने वाला है, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन आपके लिए कौन से ऐसे रिस्की प्लेयर होंगे जो कि आपको इस मैच में मिनी जीएल से लेकर के मेगा जीएल तक के पैसे कमाने में मदद करके दे पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम में मैच जीत सकती है, सभी चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज का ध्यान देना है, ये जो भी मैं टॉस होने के बाद अपनी फाइनल टीम भेजूंगा, जिससे भी मैं खुद अपने पैसे लगाऊंगा, वो टीम मैं आखिरी के पांच मिनट पे स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel का आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। आ, आगे आने वाले टी ट्वेंटी के मैचेस ज्यादातर मैं कवर करने की कोशिश करने वाला हूं। कल के दिन में ईसीसी टी ट्वेंटी के पांच मैचेस है, पांच के पांचों मैचेस की आपको वीडियोस प्लस फाइनल टीम मिल जाएगी हमारे Telegram Channel को। और सबसे पहले ये जो मैच होने वाला है, मुझे लगता है ना कि ये जो मैच होने वाला है दुबई की टीम के जीतने के चांस ज्यादा है। दुबई के प्लेयर्स को हम ज्यादा फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करने वाले हैं। ये हो गया मेरा पहला प्रेडिक्शन कि मुझे लगता है कि दुबई की टीम ही मैच जीतने वाली है। ये जो मैच होने वाला है ये आपको दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम पर देखने को मिलने वाला है, यानी कि यहाँ पे रन बनेंगे, यहाँ पर रन बनेंगे, ऐसा नहीं है कि रन नहीं बनेंगे। बल्लेबाजों के अनुसार भी पिच को तैयार किया गया है। अगर दुबई की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है 150 से 160 के बीच स्कोर बनाएगी, वहीं अगर एमिरेट्स की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है 130 के करीब आपको स्कोर बना करके देने वाली है। सबसे पहले आपको अगर रिस्क लेना है ना, अगर आपको रिस्क लेना है तो एफ नवाज के ऊपर आप रिस्क ले सकते हो, कोई भी लेकर के नहीं चल रहा है। अगर आपको लगा कि मैच बराबरी का होगा तो एमिरेट्स की टीम ओर से एफ नवाज जो है कप्तानी कर रहा है, बल्लेबाजी में नंबर तीन पे आ रहा है, कभी भी आपको बल्लेबाजी में रन बना करके दे सकता है। अगर एमिरेट्स की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, आप वहां पे एफ नवाज के ऊपर रिस्क लेकर के चलना। लेकिन अभी के लिए मैं इस तारीख को लेकर के चल रहा हूं जो कि दुबई की टीम ओर से बल्लेबाजी भी नंबर पांच पे आ जाएगा, एज अ विकेट कीपर आएगा। अगर दुबई की टीम आपको लग रहा है कि मैच जीतने वाली है और अगर दुबई की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो वहां पे आप एस तारीख को वीसी बना करके भी चल सकते हो। क्यों, ध्यान से सुनना। आ, पहले मैच में बल्लेबाजी में अच्छा खेला, वहां पर एज अ विकेट कीपर आप देखो जरा इसको कितने कैच मिले हुए, अड़तालीस पॉइंट्स इसको फ्री में मिले हुए हैं एज अ विकेट कीपर, यानी कि कैच वगैरह से काफी पॉइंट्स इसको मिले हुए हैं। पांच पांच इसने कैच किया हुआ है एज अ विकेट कीपर, यानी कि स्टंपिंग किया हुआ है, कैचेस पकड़ा हुआ है विकेट के पीछे।
तो एस तारिक अगर पहले बल्लेबाजी है ना तो पांचवें नंबर पर आ रहा है, बल्लेबाजी कंफर्म है कि आ जाएगी। वहां पर अगर सिर्फ 20 रन भी बना दिया ना और विकेट कीपिंग से सिर्फ 3 कैच भी पकड़ लिया ना, तो वहां पर आपको 70 के करीब पॉइंट्स दिला करके चला जाएगा। यही अकेला रीजन है कि मैं आपको कह रहा हूं कि एस तारिक अगर इसकी टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, दुबई की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, आप इसको वीसी बना करके चल सकते हो अपनी फैंटेसी की टीम में। अगर एमिरेट्स की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो एफ नवाज को भी अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो, ये भी आपको पैसे कमाने में मदद करके दे सकता है। मेरा पहला रिस्क रहेगा यहां से बॉलिंग ऑप्शन है युग शर्मा के ऊपर, जो कि 2 ओवर शुरू की ओर से बॉल करेगा और 2 ओवर आखिरी की ओर से बॉल करेगा, 4 ओवर पूरा करेगा और एक अच्छा बॉलर है और कहीं ना कहीं एक सही बॉलर है। पहले मैच में एक विकेट भी मिला हुआ है, सामने वाली टीम एमिरेट्स की टीम के हारने के भी चांस है, तो जीतने वाली टीम के बॉलर को आप फोकस करके टीम बनाने की कोशिश कर सकते हो। दूसरा रिस्क मैं लेकर के चलूंगा ए अहमद के ऊपर, क्यों? क्योंकि इसने भी आखिरी की ओर से बॉल किया, 20वां ओवर किया, 18वां ओवर बॉल किया, उससे पहले 16वां ओवर किया, उससे पहले 12वां ओवर किया, यानी कि जो भी बॉल करेगा वो आखिरी के ओवर में बॉल करेगा। अगर, अगर दुबई की टीम पहले बॉल कर रही है और अगर आपको लग रहा है कि मुझे जैसे लग रहा है कि दुबई की टीम जीतने वाली है, तो वहां पे युग शर्मा और अहमद ये दोनों आखिरी ओवर्स में बॉलिंग करेंगे, आखिरी के 4 ओवर यही दोनों करेंगे, तो वहां पर पहले बॉल में गजब की बॉल करके दे सकते हैं। सामने कमजोर टीम है तो कहीं ना कहीं ये चीज को आपको ध्यान दे करके चलने की कोशिश करना है कि यहाँ पे अगर दसों विकेट गिरते हैं एमिरेट्स की टीम का, तो जो बॉलर पहले बॉलिंग कर रही है जिसकी टीम, आ, उसके आखिरी कोर्स में जो बॉलर बॉल करेंगे वो आपको गजब की बॉल करके दे सकते हैं। ये रिस्क मैंने लिया हुआ है क्योंकि ये दोनों आखिरी कोर्स में बॉल कर रहे हैं। लेकिन अगर मान लो कि दुबई की टीम सेकंड बॉल कर रही होगी ना, वहां पर मैं ए अहमद और युग शर्मा को अपनी टीम में ज्यादा प्रेफर नहीं करूंगा, क्योंकि सेकंड बॉलिंग में मैच में जो भी खत्म होना होगा वो 15 ओवर तक का हो चुका होगा। हो सकता है 15 ही ओवर में सामने वाली टीम के दसों विकेट गिर जाए, हो सकता है 15 ही ओवर में सामने वाली टीम हार मान जाए और वहां पे स्लो स्लो ही खेलने लग जाए, उन्हें जीतने की इच्छा ही खत्म हो जाए। तो ये सारी चीजें सेकंड इनिंग में हो सकती हैं। पहले बॉल के लिए मैं यहाँ पे रिस्क लेकर के चलूंगा। एस नवाज पहले मैच में इसको 4 विकेट मिला हुआ है, 4 ओवर पूरा करेगा, गजब का बॉलर है। वसीम अकरम, इसका रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है, विकेट का बॉलर भी है, पहले मैच में गजब के इसको 2 विकेट भी मिला हुआ है। एच बिलाल जो कि एमिरेट्स की टीम की ओर से 4 ओवर पूरा करेगा और इनकी टीम का सबसे मेन बॉलर है। भले ही आखिरी के 4-5 मैच में इतना फॉर्म में नजर ना आया हो, लेकिन जो भी प्लेयर का नाम बड़ा होता है वो कभी भी अच्छा काम करके दे सकते हैं। यही एक अकेला रीजन है कि मैं एच बिलाल को निकाल करके नहीं चल रहा हूं। लेकिन अगर मान लो कि एमिरेट्स की टीम आपको लग रहा है कि मैच बराबरी कभी नहीं करने वाली है, बुरी तरीके से हारने वाली है, और अगर एमिरेट्स की टीम सेकेंड इनिंग में बॉल कर रही है ना, वहां पर आप एक काम कर सकते हो कि एमिरेट्स के एक भी बॉलर को ना लो, हो सकता है सामने वाली टीम के एक ही विकेट गिरे वो जीत जाए, दो ही विकेट गिरे वो जीत जाए, ये सारे चांस देखने को मिल सकते हैं। आर खालिद जो कि 2 से 3 ओवर बॉल कम से कम करेगा ही, कि ये कई बार 4 ओवर भी करेगा। एम फयाज भी 3-4 ओवर करेगा, जे शमसुद्दीन भी 3 ओवर करीब बॉल करेगा। शमसुद्दीन बल्लेबाजी में भी आपको कभी भी रन बना करके दे सकता है।
लेने का मन आप ले सकते हो, लेकिन अभी के लिए मैं रिस्क नहीं लूंगा। और रनिंग ऑप्शन है सबसे पहले जैद फरीद, जो कि एमिरेट्स की टीम ओर से कप्तानी करेगा, बल्लेबाजी में नंबर तीन पे आएगा, बॉलिंग से भी आपको तीन ओवर करीब करके देने वाला है, यानी कि बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों चीजें करेगा, आपके लिए कैप और वीसी के लिए सबसे सही ऑप्शन रहने वाला है। एम जुहैब काफी अच्छा बॉलर है एमिरेट्स की टीम का, अगर आपको लग रहा है कि मैच जीतने वाली है ना तो समझ जाना कि जुहैब आपको दो विकेट के करीब लेकर के देने वाला है, लेकिन मुझे लगता है कि हारने वाली है, यही अकेला रीजन है कि लेकर के नहीं चलूंगा। इस स्थिति को भी लेकर के चलूंगा, इनकी टीम का सबसे एक्सपीरियंस बॉलर्स में से एक है, चार ओवर पूरा करके देने वाला है और सामने भले ही मजबूत टीम है लेकिन एक्सपीरियंस है, तो अपने एक्सपीरियंस के दम को मैं लेकर के चलने की कोशिश कर। रौनक पनौली जो कि दुबई की टीम का सबसे मेन बल्लेबाज है, बल्लेबाजी में ओपनर आएगा, सिक्सर किंग प्लेयर है, कई सीरीज में आपको बॉल भी करता है लेकिन इस सीरीज में बॉलिंग नहीं कर रहा है, अभी इतना फॉर्म में नहीं है, लेकिन कब ये फॉर्म में आ जाता है ये किसी को नहीं मालूम, अचानक से ही फॉर्म में आपको नजर आ सकता है कभी भी। सामने कमजोर टीम है, ओपनर आएगा तो जरूरी प्लेयर रहेगा। पी मेहरा बल्लेबाजी में नंबर चार पे आएगा। मयंक चौधरी अगर दुबई की टीम चेस कर रही है वहां पे आप ले सकते हो, लेकिन पहले बल्लेबाजी में मुझे कोई इतना भरोसा नहीं है क्योंकि कोई इतना अच्छा प्लेयर है नहीं, ओपनर आएगा और कोई इतना हाई स्कोरिंग गेम भी नहीं होने वाला, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि एम चौधरी के जब अच्छा प्लेयर नहीं है तो मुझे रिस्क लेने का मन नहीं है। लवजीत सिंह बाजवा जो कि एमिरेट्स की टीम ओर से बल्लेबाजी में ओपनर आएगा, रन बना करके दे सकते हैं, काफी पुराना प्लेयर है, लेकर के चलने वाला। सबनानी बल्लेबाजी में पांचों पे आएगा, आर खान को इतना अच्छा प्लेयर है नहीं, तैमूर अली और सिवाल बाबा ये दोनों अच्छे प्लेयर है, ये दोनों अच्छे प्लेयर है, ये दोनों के ऊपर अगर आपका मन है आप रिस्क ले सकते हो। तैमूर अली बल्लेबाजी में नंबर तीन पे आ जाएगा, सिवाल बाबा नंबर छह पे आ जाएगा। सिवाल बाबा कई बार आपको बॉलिंग से भी कमाल की बॉल करके दे सकता है। अगर दुबई की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो वहां पे आप सिवाल बाबा को अपने दो से तीन जीएल की टीम में रिस्क लेकर के चलने की कोशिश करना। तैमूर अली और एस बाबा में से कोई एक ऐसा हो सकता है जो कि आपको चालीस के करीब पॉइंट्स दिला करके जाए कम से कम। वहां पर आप पी मेहरा को निकाल सकते हो, वहां पे आप लवजीत सिंह बाजवा को अपनी टीम से निकाल करके चल सकते हो। अगर एमिरेट्स की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो एफ नवाज के ऊपर भी आप रिस्क लेकर के चल सकते हो। अभी के लिए मैंने इस तरीके की टीम बनाया हुआ, लेकिन यहाँ से देखो राहुल भाटिया भी बॉलर है जो कि तीन से चार ओवर पूरा करेगा, दुबई की टीम का बॉलर है। अगर दुबई की टीम सेकंड इनिंग में बॉल कर रही है ना तो वहां पे मैं राहुल भाटिया को लेकर के चलूंगा क्योंकि बीच के ओवर में बॉलिंग करेगा, जैसे कि चौथा ओवर, छठा ओवर, आठवां ओवर, दसवां ओवर, बारहवां ओवर ऐसे बॉल करेगा। तो वहां पर मैं क्या करूंगा ना, सेकंड बॉल होगा तो वहां पर मैं ए अहमद को रिस्क ना लेकर के सीधा सीधा राहुल भाटिया को ले लूंगा, क्योंकि सेकंड बॉल में स्पिनर आपको कमाल की बॉल करके दे सकता है बीच के ओवर्स में, और आखिरी के ओवर्स में मैच जाएगा भी कि नहीं ये कंफर्म नहीं है। पहले बॉल में मैं लेकर के चलूंगा ए अहमद को, लेकिन सेकंड बॉल में कोई इतना खास प्लेयर नहीं रहेगा। युग शर्मा और ए अहमद दोनों में से कोई एक तो कंफर्म फ्लॉप होगा, कोई एक ही आपको परफॉर्म करके दे सकता है। अभी के लिए जैद फरीद को कैप और एस नवाज को वीसी लेकर के चल रहा हूं, लेकिन अगर मान लो कि दुबई की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है वहां पे आप एस तारिक को भी वीसी बना करके चल सकते हो। ये एक जो भी मैं आपको एक टीम बना रहा हूँ ना, ये स्मॉल लीग की टीम है। जीएल में आपको क्या रोटेशन करना है, अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो वहां पर आपको क्या करके चलने की कोशिश करना है। वहां पे पहला काम करना है एफ नवाज, जो कि एमिरेट्स की टीम अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है वहां पर आपको इसके ऊपर रिस्क लेकर के चलना है। यहां से अगर मान लो कि दुबई की टीम चेस कर रही है, सेकंड बल्लेबाजी कर रही है, वहां पे पी मेहरा को ना लेकर के वहां पर आप चेस करते हुए तैमूर अली के ऊपर रिस्क लेकर के चल सकते हो। सिवाल बाबा को आप लेकर के चल सकते हो जब दुबई की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही होगी, क्योंकि वहां पे बल्लेबाजी में भी चांस मिल जाएगा, प्लेयर भी काफी अच्छा है। लवजीत सिंह बाजवा अगर एमिरेट्स की टीम चेस कर रही है वहां पर आप इसको निकाल करके चल सकते हो। और रनिंग ऑप्शन है, अगर दुबई की टीम सेकेंड इनिंग में बॉल कर रही है तो वहां पर राहुल भाटिया आपके लिए एक जरूरी प्लेयर रहेगा, लेकर के चल लेना। अगर एमिरेट्स की टीम पहले बॉल कर रही है तो एम जुहैब अगर आपको लग रहा है कि बराबरी का कंपटीशन मिलने वाला, आप इसको लेकर के चल सकते हो। बॉलिंग ऑप्शन है, कोई इतना अच्छा प्लेयर है नहीं, तो मैं यहाँ पर जे शमसुद्दीन का रिकॉर्ड काफी अच्छा, काफी बड़े लेवल का प्लेयर है, लेकिन एमिरेट्स की टीम अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है तभी आप इसको लेकर के चलने की कोशिश करना, या फिर पहले बॉल में भी ले सकते हो। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है। फाइनल टीम जो भी होगी वो मैं टॉस होने के बाद अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में से पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। कल के दिन के पांचों टी टेन मैच की आपको ईसीसी टी टेन के मैचेस की फाइनल टीम आपको इसी हमारे Telegram Channel को आप फ्री में मिल जाएगी और यूट्यूब चैनल को आप पांचों टी टेन मैच की आपको वीडियोस भी मिल जाएंगी। आज रात में जो कुवैत टी टेन का मैच है ना साढ़े बारह बजे, वो मैच भी मैं आपको कवर करके दूंगा इसी यूट्यूब और इसी Telegram Channel को। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत।